जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों। स्मार्ट स्टडी यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो के अंतर्गत डिस्कस करेंगे rajasthanpolice एग्जाम का ये अपना मॉडल टेस्ट नंबर फाइव है। इससे पहले चार मॉडल टेस्ट पेपर ऑलरेडी मैं डिस्कस कर चुका हूँ। बहुत अच्छे क्वेश्चन है, बहुत अच्छे तरीके से अटेम्प्ट कीजिएगा और कितने सही होते हैं कमेंट में लिख के ज़रूर बताइएगा। सबसे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, जल पीपी नामक शुभंकर जो है वो कौन से जिले का है? तो जल पीपी कहाँ की है दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका अपना करेक्ट आंसर कौन सा होगा? ये होगा दोस्तों बांसवाड़ा की। याद रखने के लिए सिंपल तरीका कौन सा है कि जल को पी पी कर बांस, जो बांस है वो क्या हो चुके हैं, बड़े हो चुके हैं। अब जो ये अन्य है उनके मैं आपको शुभंकर बता देता हूँ कौन कौन से वाले हैं। वैसे बीकानेर का है जो वो भर्तीतर है, इसको आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे मैं आपको ये बता दूँ कि कौन कौन से इंपॉर्टेंट है। बीकानेर का जो है वो कौन सा है, भर्तीतर दोस्तों, दोस्तों ध्यान रखिएगा। इसके साथ ही चित्तौड़गढ़ का चौसिंगा है, बांसवाड़ा का जलपीपी है, कोटा का उदबिलाव है। ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनको आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ये एग्जाम में बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे आपकी, तो इसको बारे में आपको ध्यान रखना है। अब देख लेते हैं कि कौन-कौन से इनके जो डायग्राम है या ये बोल सकते हैं चित्र हैं, ये आपको दिया हुआ है। ये जल पीपी है जो कि आपको डायग्राम में दिख रही है, तो ये जल पीपी है दोस्तों। इसके साथ ही दूसरे नंबर पर बात करूँ तो ये जो है इसके बारे में ध्यान रखिएगा, ये उदबिलाव है। इसके बाद ये जो है ये चौसिंगा है, आप ऊपर देख रहे हैं चार सिंग है इसके। और इसके साथ ही ये जो है, ये जो है इसको कहा जाता है, जो इसका मूल रूप से नाम है वो है भटतीतर। तो इस प्रकार से चार चित्र आपको दिख रहे हैं, चारों चित्र काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में आप ध्यान रखिएगा, एग्जाम में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। अगला प्रश्न है, राजस्थान में पहला सीमेंट का कारखाना कहाँ स्थित है? तो सीमेंट का कारखाना लाखेरी बूंदी वाला क्षेत्र आपने पढ़ा होगा, तो लाखेरी बूंदी में सीमेंट का कारखाना दोस्तों स्थित है। अगले प्रश्न पर चलते हैं जो इंपॉर्टेंट है, राजस्थान चित्रों का केंद्रीय विषय क्या रहा है? तो राजस्थान में जो विषय या उकेरे गए हैं उनका जो केंद्रीय विषय रहा है वो राधा कृष्ण की लीलाओं से संबंधित रहा है, महाभारत की कथाओं से संबंधित रहा है, ढोला मारू के चित्र से संबंधित रहा है। इसके साथ ही उपयुक्त सभी इस प्रश्न का अपना सही उत्तर होने वाला है, इसको भी आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। अगला जो नेक्स्ट क्वेश्चन अपना जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हाड़ौती शैली को प्रायः किन दो भागों में बांटा जा सकता है? तो हाड़ौती शैली में दो शैलियाँ मुख्य रूप से आती है, एक तो आती बूंदी और एक आती कोटा। बूंदी की जो मुख्य रूप से शैली है इसके अंतर्गत क्या होता है कि आ, कोटा वाली जो शैली है उसके अंतर्गत शिकार के चित्रों को दर्शाया जाता है, जबकि पशु पक्षियों के लिए मुख्य शैली मानी जाती है वो अपनी कौन सी वाली, वो बूंदी शैली है। तो इसके बारे में आप ध्यान रखिएगा, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन भी। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन मेवाड़ शैली की विशेषताएं नहीं है, ये क्वेश्चन आपको दिया हुआ है। तो इसमें पहला वाला ऑप्शन देखेंगे तो कृष्ण लीला पर आधारित चित्रों का आधिक्य मिलता है, करेक्ट है। स्त्रियों का कद पुरुषों से लंबा, ये गलत है क्योंकि ये वैसे भी नॉर्मल साइंटिफिक तरीके से भी सही नहीं है। स्त्रियों की आकृति में गंभीरता देखने को मिलती है और पशु पक्षियों के चित्रण में भावुकता देखने को मिलती है, सही है। तो इसके साथ ही स्त्रियों का कद जो है, ये क्वेश्चन ऑप्शन नंबर टू जो है ये यहाँ पे गलत दिया हुआ है, इसके बारे में आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। अगला जो नेक्स्ट क्वेश्चन अपना वो क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से सत्य युग्मकों को आपको पहचानना है कि कौन सा सत्य यहाँ पे दिया हुआ है। एक दिया हुआ है मेवाड़ का गेर नृत्य, तो ये गलत है। मारवाड़ का गुड़ला नृत्य, तो ये कौन सा है, सत्य युग्मों को पहचानना है, तो मारवाड़ का गुड़ला नृत्य सत्य है।
इसके साथ ही यहाँ पे गलत गलत है, यहाँ पे असत्य कर लीजिएगा। असत्य यहाँ पे जो होगा उस हिसाब से आपको आंसर फाइंड आउट करना है। तो मेवाड़ का गेर नृत्य है, मारवाड़ का गुड़ला नृत्य है, क्योंकि आपको पता होगा कि तलवारों की गेर खेली जाती है, वो जो क्षेत्र है उदयपुर वाला क्षेत्र, उस उन वाले क्षेत्रों में खेली जाती है। गुर्जर का चरी नृत्य बिल्कुल करेक्ट है। भरतपुर का जो डोल नृत्य है वो काफ़ी ज़्यादा, वो भरतपुर का डोल नहीं है, ये जालौर का डोल नृत्य माना जाता है, तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट जो अपना क्वेश्चन है उस क्वेश्चन के बारे में देखते हैं। अगला जो है कि कामड़ गीत गाने का समय है, तो कामड़ गीत कब गाए जाते हैं, क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। कामड़ गीत दोस्तों गाए जाते हैं वर वधु को जादू टोने से बचाने के लिए, मुख्य रूप से कामड़ गीत गाए जाते हैं। ये एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है, इसके बारे में आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। जो अपना अगला क्वेश्चन है कि मांड गायिका की प्रसिद्ध कौन सी गायिका मानी जाती है? तो मांड जो है वो गायिका मतलब कि गायकों की मुख्य रूप से शैली के रूप में हम बोल सकते हैं। तो मांड गायिका जो है वो प्रसिद्ध गायिका मांड की कौन सी मानी जाती है? तो अल्लाह जिलाई बाई का दोस्तों आपने नाम सुना होगा। तो अल्लाह जिलाई बाई जो है वो मांड गायिका के रूप में जानी जाती है। जितने भी क्वेश्चन मैं यहाँ पे डिस्कस कर रहा हूँ सारे प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। अगला है घूमर को मारवाड़ में कहा जाता है, तो घूमर को जो मारवाड़ वाला क्षेत्र है उसमें क्या कहा जाता है? वैसे नृत्यों का सिरमौर, नृत्यों की आत्मा, बहुत सारे नामों से इसको जाना जाता है, लेकिन पर्टिकुलर मारवाड़ वाले क्षेत्र में इसकी बात की गई है। तो मारवाड़ वाले क्षेत्र में घूमर जो है उसको किस नाम से जाना जाता है? घूम के नाम से। वैसे क्या होता है, जो ये घूमर जो बना है वो घूम से ही बना है, जो कि हम ये बोल सकते हैं कि नीचे की तरफ जो घाघरे में ये बोल सकते हैं कि नीचे का जो भाग होता है उसको घूम के रूप में जाना जाता है, तो उसी के नाम के आधार पर इसका नाम क्या पड़ा है दोस्तों? गुम पड़ा है। अगला जो नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना वो क्वेश्चन है चौधरी कुंभाराम लिफ्ट नहर में कौन सा जिला लाभान्वित नहीं माना जाता है? तो ध्यान रखिएगा चूरू लाभान्वित माना जाता है, बीकानेर लाभान्वित माना जाता है, सीकर लाभान्वित माना जाता है, लेकिन आ, सीकर लाभान्वित नहीं माना जाता है, झुंझुनू लाभान्वित माना जाता है। तो चूरू, बीकानेर, झुंझुनू, लेकिन सीकर लाभान्वित नहीं माना जाता है, ध्यान रखिएगा, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगला जो अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है कि ऑपरेशन खेजड़ा की शुरुआत कब हुई है? तो ऑपरेशन खेजड़ा दोस्तों आपको पता है कि मरु मरुस्थलीकरण को रोकने के लिए मुख्य रूप से इसका उपयोग किया जाता है। तो ऑपरेशन खेजड़ा के बारे में तो ध्यान रखिएगा 1991 में ऑपरेशन खेजड़ा की दोस्तों शुरुआत की गई थी। अपना जो नेक्स्ट क्वेश्चन है जो अगला पूछा गया है, राजस्थान के जैविक उद्यान में निम्न में से कौन सा जैविक उद्यान नहीं माना जाता है? ध्यान रखिएगा नाहरगढ़, माचिया जैविक उद्यान, अभेड़ा जैविक उद्यान कोटा वाला क्षेत्र, लेकिन अशोक विहार जैविक उद्यान नहीं माना जाता है। उपयुक्त जो तीन है वो तीन के तीन कौन से वाले हैं? जैविक उद्यान के अंतर्गत दोस्तों आते हैं, इसके बारे में भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट जो अपना अगला क्वेश्चन है, देश का प्रथम आणविक शक्ति संयंत्र जो है वो लगाया गया। तो देश का प्रथम आणविक शक्ति संयंत्र कहाँ पर लगाया गया, क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, इसके बारे में ध्यान रखिएगा। महाराष्ट्र में आणविक जो संयंत्र है, आणविक शक्ति संयंत्र जो है वो लगाया गया था। उसके बाद हम ये बोल सकते हैं <clears throat> परमाणु ऊर्जा वाला जो जिसकी बात हो रही है अपने राजस्थान वाले क्षेत्र में, रावत भाटा वाले क्षेत्र में उसको लगाया गया, इसको आप ध्यान रखिएगा। अगला है कि केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान जो है भरतपुर का, उसको यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर में यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर कब घोषित किया गया? ध्यान रखिएगा, डेट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो 1985 इसका सही उत्तर होगा। तो 1985 के बारे में आप दोस्तों ध्यान रखिएगा। अगला जो अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इको सेंसिटिव जोन राजस्थान के किस स्थान को घोषित किया गया है? तो इको सेंसिटिव जोन जो है वो कौन सा वाला है? तो ध्यान रखिएगा माउंट आबू वाला जो क्षेत्र है उसको इको सेंसिटिव जोन, मतलब इकोलॉजी का वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा हास हो रहा है तो उसको इको सेंसिटिव जोन में लिया गया है। इसके बारे में भी आपको दोस्तों ध्यान रखना है। अपना अगला क्वेश्चन है, सर्पों की शरण स्थली के नाम से राजस्थान का कौन सा? तो सर्पों की शरण स्थली के नाम से शेरगढ़ को जाना जाता है। तो शेरगढ़ अभ्यारण्य जो है उसको सर्पों की शरण स्थली के रूप में जाना जाता है दोस्तों, इसके बारे में भी आपको ध्यान रखना है। अगला जो नेक्स्ट प्रश्न है अपना, नारायणी माता का मंदिर कहाँ स्थित है? एक क्वेश्चन आपसे पूछा है। तो नारायणी माता का जो मंदिर है प्यारे दोस्तों वो स्थित है बरवा डूंगरी, ये कहाँ पे? राजगढ़, और राजगढ़ कहाँ पे? अलवर वाले क्षेत्र में। तो नारायणी माता का जो मंदिर है और अलवर की प्रमुख देवी के रूप में भी दोस्तों नारायणी माता को जाना जाता है। अपना अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के किस अभ्यारण्य में सागवान के पेड़ बहुत आयात से पाए जाते हैं? तो स से सागवान और स से सीता माता। सीता माता जो अभ्यारण्य वाला क्षेत्र है उसमें लवकुश नाम के झरने भी है, तो सीता माता अभ्यारण्य क्षेत्र इसके लिए काफ़ी ज़्यादा दोस्तों प्रसिद्ध माना जाता है, इसको आप काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरीके से ध्यान रखिएगा। अगला जो नेक्स्ट क्वेश्चन अपना वो क्वेश्चन है, भांडा सागर जैन मंदिर का निर्माण हुआ। तो भांडा सागर जैन मंदिर का जो निर्माण हुआ है वो संवत 1468 में हुआ है। चौदह में भांडा सागर जैन मंदिरों का दोस्तों निर्माण हुआ है, इसके बारे में भी आपको ध्यान रखना है। जो अपना नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है वो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि बीकानेर शहर के पांच गेटों में एक सम्मिलित नहीं है, तो कौन सा ऐसा है जो सम्मिलित नहीं है? तो ध्यान रखिएगा दरवाजे कोट सम्मिलित है दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जस्सूसर सम्मिलित है, शीतला सम्मिलित है, सूरज पोल गेट जो है वो दोस्तों सम्मिलित नहीं है। तो जो पांच गेट है उनके बारे में यहाँ पे बात हो रही है। अगला क्वेश्चन है कि शहर जो शहरियों का कुंभ, यहाँ पे थोड़ा सा करेक्ट कर लीजिएगा, शहरियों का कुंभ के नाम से प्रसिद्ध है, तो कौन सा है? सीताबाड़ी का तीर्थ जो है वो शहरियों के कुंभ के नाम से जाना जाता है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अपना नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, उदयपुर में जंतुआलय के बारे में बात की जा रही है कि उदयपुर में जंतुआलय जंतुआलय की स्थापना कब की गई थी? तो उदयपुर में जंतुआलय की जो स्थापना की गई थी वो कब? 1878 में उदयपुर में जंतुआलय की प्यारे दोस्तों स्थापना की गई थी, इसके बारे में ज़रूर ध्यान रखिएगा। चित्तौड़ के ऐतिहासिक स्थलों में से एक नहीं है, तो कौन सा ऐसा है जो कि चित्तौड़ के ऐतिहासिक स्थलों में सम्मिलित नहीं है? तो कमल फूल बाग का नाम आपने सुना होगा, वो प्रसिद्ध नहीं है। तो दरगाह दीवान प्रसिद्ध है, सतबीस देवरी प्रसिद्ध है, श्री सावरिया जी का मंदिर बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है, लेकिन कमल फूल बाग जो है वो चित्तौड़गढ़ के अंतर्गत स्थित नहीं है। देश का पहला इंटीग्रेटेड टेक्सटाइल पार्क कहाँ स्थापित किया गया, किया जाएगा? वो किया जाएगा कहाँ पे? पाली वाले क्षेत्र में जो स्थापित किया जा चुका है। प्रीवियस क्वेश्चन है, इसका आंसर ध्यान रखिएगा। देश का पहला इंटीग्रेटेड टेक्सटाइल पार्क जो है वो पाली में स्थापित किया किया गया है। नेक्स्ट जो अपना अगला क्वेश्चन है कि राजस्थान में स्मृति वन कहाँ स्थापित किए गए? स्मृति में जो पेड़ लगाने का जो कार्य होता है वो स्थापित किया गया कहाँ पे? जयपुर में। तो राज, राज्य में स्मृति वन कहाँ स्थापित किए गए हैं? तो जयपुर में प्यारे दोस्तों स्थापित किए गए हैं, ध्यान रखिएगा। इस प्रकार से जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे वो मैंने डिस्कस किए। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you, thanks for watching. जय हिंद, जय भारत दोस्तों।